सपा की राश्ट्री अधियक्षा खलेशी आदव ने संत कभीर नगर में एक जन सभा को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि यह जो नौजवान यहां हमें दिखाई दे रहे हैं जिसकी हर परिक्षा का पेपर लीक हो गया है याद रखना नौजवान यह आपकी परिक पराजित हुई एक जन सभा को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने विपक्षी दोलों पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा कि इस दोरान में सभा की साइकल दोस्त होगी और कॉंग्रेस बुरी तरह से पराजित होगी तो वहीं 2024 के चुनाव में भाजपा 400 का आकड़ा पार करके सरकार बनाएगी परुकहबाद लोगसबा सीट पर बीते 13 मई को हुए मतदान के दोरान भी एक युवक ने आट बार वोट डाला जिसका वीडियो अब वायल हो रहा है इसे लेकर पुलिस ने युवक के खिलाफ केस दर्जकर बताया है कि वीडियो में दिखने वाला शक्स प्रदान अनिल ठाकुर का बेटा राजन ठाकुर है लोगसबा चुनाव के लिए पांचवे चरण का हुआ मतदान आज शाम च्छे बज़े समाप्त हो गया आपको पता दे कि कॉंग्रिस का गड़ राय बरेली सीट को लेकर अब समाजवादी पार्टी भी कॉंग्रिस की मदद के लिए सक्रिय हो गई है सपा भी कॉंग्रिस की राय बरेली फटै करने के लिए अपनी कमर करस चुकी है कोशामी लोगसबा के कुंडा के प्रात्मिक विद्याले यानि की पूरे उत्तर मैदानी केंद्र पर भाजपा प्रत्याशी ने गड़बडी का आरोप लगाया है जहां अपने आरोप में भाजपा प्रत्याशी विनोस सोनकर ने कहा कि बिना नाम और फोटो के पीठा सी रधिकारी द्वारा चुनाव में ड्यूटी की गई है इसको लेकर भाजपा प्रत्याशी ने गड़बडी की आशंका जताते हुए मामले की शिकायश जिला निर्वाचन से की मुन्देल खंड में जहांसी के बाद दूसरी सबसे महत्वपूर लोग सबा सीट यू बांदा चित्रकूर संसदी शेतर 48 है इस सीट पर हैट्ट्रिक लगाने के लिए भाजपा बेचयान है इसके लिए पार्टी के स्टार प्रचार को ने इड़ी चोटी का जोड लगा दिया है प्रवांचल की दस दिले की बारा लोग सबसीटों से चुनाव लड़ है मानिता प्राप्त दलो के प्रत्याशी असलहों के शौकीन है सारवधी क पांच लाइसंसी असलह जौनपुर के सपा प्रत्याशी बाबू सिंग कुश्वा और उनकी पतनी शिव कन्या कुश्वा के पास है जिसमें राइफल रिवॉल्वर के साथ कई उपकरण बरामत बुए है बारबंकी जिले के दो गाउं में विकास कारियों को लेकर मतदाताओं ने मतदान कभःशकार कर दिया जिसे लेकर हंगामा मचा हुआ है आपको बता दे कि रामनगर विदान सभर शेत्र के जमका गाउं में मतदाताओं ने गाउं में सडक, पुलिया और गौशाला की मांग को लेकर मतदान नहीं करने की गोश्णा कर दी जिसके चलते मतदान प्रभावित हुआ है रक्षामंतरी राजनास सिंग ने बड़ा बयान दिया है जहां उनका कहना है कि इस चुनाव में विपक्ष पस्त पड़ा है ऐसे मुद्धो को हवा दे रहा है जो वास्तों में कहीं है ही नहीं चाहे आरक्षन हो संविधान हो या फिर अगनी भी सभी पर विपक्षी जूट का सहारा ले रहे है मुजफर नगर जिनपत में हस्ताक्षर के मामने में अभी नेता नवाजुदीन सिद्धी की का भाई आयाजुदीन गिरफतार कर लिया गया है डियम नयायाले के पेशकार की शिकायत पर ये कारवाई हुई है